उधारण 20 बहुपद 6X की घाद 2 धन 5X रिन 6 का गुणन खंडन कीजिए हल बहुपद 6X की घाद 2 रिन 5X रिन 6 का हमें गुणन खंडन ग्याद करना है सबसे पहले हम इसकी तुलना AX की घाद 2 धन BX धन C से करेंगे यहाँ पे A का मान 6 है B का मान रिन 5 है और उसी तरह से C का मान रिन 6 है अब चुकी A गुणा C बराबर 6 गुणा रिन 6 बराबर रिन 36 होता है तो हम सबसे पहले रिन 36 के संभावित गुणान खंड ग्याद करेंगे तो रिन 36 के संभावित गुणान खंड कैसे लिख सकते हैं 1 गुणित रिन 1 गुणित 36 रिन 2 गुणित 18 रिन 3 गुणित 12 रिन 4 गुणित 9 रिन 6 गुणित 6 सब में हमारे पास रिन 36 प्राप्त होता है हो रहा है उसी तरह से और दिखते हैं जो संभावित गुणान खंड है वो है एक गुणा रिन 36 2 गुणा रिन ठारा 3 गुणा रिन 12 चार गुणा रिन और 6 गुणा रिन चे यह हमारे रिन 36 के संभावित गुणान खंड गुणान खंड है अब हम देखते हैं कि इन सभी गुणान खंडों में ऐसा कौन सा समू है जिसका योग करने पर हमें रिन 5 प्राप्त हो रहा है तो ध्यान से कहीं हम देखेंगे हमारे पास हमने क्या किया रिन 36 के संभावित गुणान खंड निकाले गुणान खंड निकालने के बाद हम यहां पे ऐसा ऐसे सम्हू का योग निकालेंगे जिसका योग मध्य पद बी बराबर रिन पांच है तो यहां देखेंगे हम ध्यान से कि चार गुणा रिन नौ जो है इसको कहीं हम योग करते हैं इसका हम योग करते हैं चार धन रिन नौ तो हमें प्राप्त होंग रिण 5 जो की मध्यपद B के बराबर है तो हमें ये पता चल गया है कि जो हम मध्यपद का गुणन खंडन तोडएंगे उसके लिए हमें प्राप्त हुआ है 4 धन रिण 9 अब हम पुना लिखेंगे 6 X की खाथ 2 रिण 5 X रिण 6 जिसका हमें गुणन खंडन करना है बराबर 6 X की खाथ 2 रिण धन रिण 5 को हम लिख सकते हैं 4 रिण 9 और बहार में X रिण 6 बराबर हमने यहां पर रिण 5 को 4 रिण 9 की रूप में लिखा है जो हमें यहां से प्राप्त हुआ है और उसके बाद हम सबसे पहले इसका कोश्टक खोलेंगे मध्य पद का तो धन 4 X हमें प्राप्त होंगा रिण 9 X रिण 6 अब हम यहां पहला और दूसरे पद में समू बना के 6 X ही खा 2 धन 4 X लिखते हैं और यहां से रिण 1 को उभेनिश्ट निकाल लेते हैं तो यहां में प्राप्त होंगा 9 X धन 6 और इसको हमने कोश्टक में लिखा अब यहां पे उभेनिश्ट संख्या हम यहां निकाल सकते हैं 2 X यहां से हम 2 X निकालेंगे कोश्टक के बाहर से दोनों पदों में यह उभेनिश्ट है उभेनिश्ट 2 X को निकालेंगे तो यहां बचेंगा 3 X धन 2 और रिण यहां से उभेनिश्ट जो है वो 3 निकल जाएं और यहां बचेंगा अपना 3X धन 2 बराबर अब हमारा दो पद है 2X कुष्टक में 3X धन 2 एक पहला पद और दूसरा पद है रिन 3 कुष्टक में 3X धन 2 दोनों पदों में हमारे पास 3X धन 2 उभाईनिष्ट हैं इसे हम कुष्टक के साथ में बाहर ले लेंगे तो दूसरा जो कुष्टक में हम लिखेंगे 2X रिन 3 जो की 6 बचा है तो इस तरह से हमारे पास जो प्राप्त हुआ है वह है 3X धन 2 पहले कुष्टक में और दूसरे कुष्टक में 2X रिन 3 यह हमारा अभिष्ट गुणनखन है